Hello everyone, welcome to NEET UG in 10 brought to you by Unacademy, जो कि है इंडिया का लार्जेस्ट ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म। यहाँ आपको मिलती हैं daily live classes from the best educators in the country. Live test and quizzes में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जिससे आपको आपकी करंट स्टैंडिंग, सिंस हमारे जो स्टूडेंट्स हैं उसमें बहुत सारे students, uh, live test and quizzes में पार्टिसिपेट करते हैं, तो आपको मिलती है आपकी करंट स्टैंडिंग अपने कंपिटिटर्स के बीच में। हमारे जितने भी कोर्सेज हैं they are very well structured and आप 24/7 अनलिमिटेड पा सकते हैं। हमारे जितने भी वीडियो मटेरियल्स हैं, जितने भी लेक्चर्स हैं, उन सब का 24/7 एक्सेस मिल सकता है, लेकिन उसके लिए आपको हमसे जुड़ना होगा। Unacademy Learning App download करिए गूगल प्ले स्टोर पे जाके या फिर iOS app store पे जाके, एंड then हमारे NEET UG का पेड प्लस Subscription आपको लेना होगा हमारी सारी क्लासेस, सारे वीडियो लेक्चर्स, सारे स्टडी मटेरियल्स अनलॉक करने के लिए। इसके लिए कई ऑप्शंस हैं आपके पास, 1, 3, 6, 12, 24 मंथ्स। सिंस NEET UG का सिलेबस थोड़ा वास्ट है, थोड़ा टाइम टेकिंग ज़रूर होता है, इसलिए एक साल या 2 साल का पैकेज सबसे ज़्यादा पॉपुलर एंड मोस्ट रिकमेंडेड है, और स्पेशली जो बच्चे अपनी तैयारी शुरू कर रहे हैं उनके लिए तो ये बहुत ही हेल्पफुल एंड हम इसको स्ट्रांगली रिकमेंड करेंगे। और आप देखेंगे कि एक साल का पैकेज जो है उसमें सिर्फ और सिर्फ आप 6000 और ऐड करते हो तो आपको मिलता है पूरे 2 साल का पैकेज। इतना ही नहीं, अगर आप हमारा रेफरल कोड LUV10 ये लगाएंगे तो आपको मिलेगा एक्स्ट्रा 10% का ऑफ जो भी हमारी बेस प्राइसेस हैं। मेरा नाम लव किशोर श्रीवास्तव है, मैकगिल यूनिवर्सिटी कनाडा में एज ए रिसर्चर मैं इस समय काम कर रहा हूं। तो आज हम बात करेंगे Pollination की, ठीक। Autogamy क्या है अभी हम इसमें आते हैं। तो बेसिक Pollination हमको समझना है। तो अब याद करो हमने अब तक क्या पढ़ा था। हमने देखा एक एंथर होता है, ठीक है, इसमें ये फिलामेंट हुआ, ठीक, जो मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है ये फिलामेंट होता है, ये होता है एंथर, ठीक है ना। अब आता है फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट, ठीक है, जिसमें क्या होगा, एक स्टिग्मा होगा, ठीक है, फिर स्टाइल आता है, नीचे ओवरी होता है, इसी में होता है प्लासेंटा एंड ओव्यूल्स, ठीक। अब यही एंथर्स, जो एंथर है जब मैच्योर हो जाएगा बर्स्ट करके क्या रिलीज करता है, हमने पूरा पढ़ा हुआ है, इसका नाम होता है पॉलन ग्रेन्स, ठीक है, जो क्या रिप्रेजेंट करेगा, मेल गैमीट्स, ठीक है, मेल गैमीट्स। पॉलन ग्रेन्स क्या होता है, कुछ नहीं, मेल गैमीट्स है यहां पे, ठीक। अच्छा, अब इसको फर्टिलाइजेशन के लिए, फर्टिलाइजेशन क्या होता है, मेल गैमीट जब फ्यूज करता है फीमेल गैमीट से, ठीक है ना, तो इसके लिए ये जो पॉलन ग्रेन है इसको यहां पे अब याद करो एग कहां मिलता था, मैंने ओव्यूल बताया था आपको, 8 न्यूक्लिएटेड 7 सेल स्टेट सब बताई थी, जिसमें एग था, एग एपरेटस में दो सिनर्जिड होते हैं और एक एग होता है, ठीक है, माइक्रोपाइलर एंड पे। तो क्या होगा, इस पॉलन ग्रेन को वहाँ तक पहुँचना है, ठीक। तो सबसे पहले क्या होगा, पॉलन ग्रेन आएगा यहाँ पे, जो है इसको क्या बोलते हैं, स्टिग्मा, ठीक। तो यही पॉलन ग्रेन यहाँ से जब बर्स्ट हुआ, इसकी जर्नी यहाँ से यहाँ कैसे पहुंचेगा, इसी को बोलते हैं Pollination, ठीक है ना। तो चलो आगे इस लेक्चर में हम Pollination डिस्कस करेंगे। एक ब्रीफ मैंने आपको इंट्रोडक्शन, एक revision सॉर्ट ऑफ भी करा दिया कि क्या चीजें हो रही हैं और Pollination किसको बोलेंगे। तो देखिए सबसे पहले ट्रांसफर ऑफ पॉलन ग्रेन्स कहाँ से आते हैं, ये एंथर से, to the stigma of a pistil is termed Pollination, ठीक। यही चीज मैंने आपको अभी बताई थी। अब होता क्या है, flowering plants have evolved an amazing array of adaptations to achieve Pollination. क्या मतलब? तो अब यही Pollination हो सके, पॉसिबल हो, इसके लिए प्लांट तरह तरह की चीजें करता है, ठीक है ना, क्योंकि अब अगर Pollination नहीं होगा तो प्लांट रिप्रोड्यूस ही नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। इसी में अभी मैं आपको बताने जा रहा हूं कि प्लांट क्या-क्या मॉडिफिकेशंस करता है और कैसे हो सकता है Pollination, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले depending on the source of pollen, ठीक है, पॉलन कहां से आ रहा है, Pollination can be divided into three types. Number one आता है autogamy. Autogamy का मतलब होता है कि एक फ्लावर है, ठीक है, आप अगर पढ़ो तो एक फ्लावर है तो इसमें क्या होगा, यहाँ पे एंथर्स हैं, मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है और बीच में होगा आपकी ओवरी होगी, ठीक है। ये सेम फ्लावर की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। यही पॉलन ग्रेन्स इसी फ्लावर के इससे निकल के इसके स्टिग्मा पे पहुँच जाएँ तो वो ऑटो, autogamy कहलाता है, ठीक है। तो क्या हो गया, in this type of pollination this happens in the same flower, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरी इसमें क्या हुआ, transfer of pollen grains from the anther to the stigma of the same flower, ठीक। अब in a normal flower which opens and exposes the anthers and the stigma, complete autogamy is rather rare. ये बात भी सही है, है ना। 100% autogamy बड़ा मुश्किल है कि अगर मान लीजिए आपके ये एंथर्स हैं, ये ओपन हुए हैं, स्टिग्मा हुआ है, तो चांसेस हैं, क्या चांसेस होंगे कि कहीं से और उड़ के भी आ जाए, कोई पॉलन ग्रेन इस पे चिपक जाए, बिल्कुल पॉसिबल है, क्योंकि एयर भी जो होती है एक मोड ऑफ कम्युनिकेशन है Pollination का, ठीक है, एक मोड ऑफ Pollination है बल्कि, ठीक है। तो 100% की इस पे सिर्फ और सिर्फ यही पॉलन आएगा, ये कहना थोड़ा मुश्किल है, स्पेशली उन फ्लावर्स के लिए जो ओपन होते हैं, उनके पार्ट एक्सपोज होते हैं, ठीक है। अब पूरा क्लोज फ्लावर हो, बाहर से कोई चीज आ ही नहीं सकती, ठीक है, तो, तो उसमें क्या होगा, यही फटेगा यहाँ से जब एंथर, तो इस पे आके गिरेगा, बाहर से आने का कोई चांस नहीं। लेकिन अगर फ्लावर ओपन है और एक्सपोज होते हैं उसके एंथर्स एंड स्टिग्मा, तो कंप्लीट autogamy जो है वो रेयर होगी, कॉमन सेंस की बात। Autogamy in such flowers requires synchrony in pollen release and stigma Receptivity and also the anthers and stigma should lie close to each other so that self pollination occur. Self pollination होने के लिए क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक होंगी, सबसे पहले सोचो। नंबर वन, ठीक है, कि एंथर और स्टिग्मा को बहुत पास-पास होना पड़ेगा, सिंस एक ही फ्लावर है, है ना। तो सबसे पहले आपने देखा कि anthers and the stigma should lie very close to each other, जिससे सेल्फ पॉलिनेशन हो। सेल्फ पॉलिनेशन मतलब उसी फ्लावर की बात हो रही है, ठीक है। चलो, तो इसमें, इसमें कोई कंफ्यूजन मत रखना। और क्या होना चाहिए कि ये जिस टाइम पे मैच्योर हो रहा उसी टाइम पे ये भी मैच्योर हो रहा। मान लो इसका पॉलन ग्रेन यहाँ पे आया, ठीक है, ये मैच्योर ही नहीं हुआ है तो कोई फायदा ही नहीं आएगा, ठीक है। इसलिए जो ग्रोथ होती है उसमें भी सिंक्रोनस होना चाहिए कि जिस टाइम ये एक्टिवेट हो, रिसेप्टिव बने, उसी टाइम ये भी रप्चर करे, तभी तो फायदा होगा। एग्जाम्पल देख लीजिए, some plant such as viola, जिसका नाम कॉमन पैंजी है, oxalis and commelina produce two types of flowers. अब कौन से दो टाइप्स के फ्लावर्स हैं ये भी देख लो। चैस्मोगैमस, चैस्मोगैमस क्या होता है? Flowers which are similar, uh, to flowers of other species with exposed anthers and stigma, ठीक है, यानी कि यहाँ पे एंथर्स और स्टिग्मा, जो मेल पार्ट है, जो फीमेल पार्ट है, वो एक्सपोज्ड है, आप उसको देख सकते हो, कहीं क्लोज्ड बंद टाइप का नहीं है। इसी का दूसरा भाई आता है cleistogamous, flowers which do not open at all. तो अब सोचो कि सेल्फ पॉलिनेशन होने के चांसेस किसमें ज्यादा होंगे। एक एक्सपोज होगा तो इसमें चांसेस हैं कि बाहर से भी आके कुछ आ जाए, जो बिल्कुल खुलता ही नहीं है, ठीक, तो उसके अंदर सेल्फ पॉलिनेशन होने के कारण ज्यादा होंगे। इन सच फ्लावर्स क्या होगा, the anthers and stigma lie very close to each other. जब एंथर डेसाइज करेगा, मतलब जब एंथर फटेगा, the pollen grain, flower bud, flower bud का क्या मतलब, जब फ्लावर क्लोज है, बंद है, तो उसको हम बड बोलते हैं, ठीक है। ये जैसे हुआ, ये जैसे हुआ एक फ्लावर बड है, इसी के अंदर आपके, अ, एंड्रोशियम गाइनेशियम एक ही अंदर है, बंद उसके अंदर, ठीक है, तो उसको फ्लावर बड यहाँ पे कह रहे हैं। तो pollen grains come in contact with stigma to effect pollination, वहाँ ज्यादा होगा, ठीक है। इसीलिए आप देखेंगे कि cleistogamous flowers are invariably autogamous. क्यों? क्योंकि बाहर से कोई भी पॉलन आने का कोई चांस ही नहीं है, there is no chance of cross pollen landing on the stigma. बिल्कुल कॉमन सेंस की बात है, क्योंकि इसके जो फ्लावर्स हैं वो ओपन ही नहीं हुए, एक बड के अंदर प्रेजेंट रखे हुए हैं। तो अंदर से क्या होगा, जो एंथर है जैसे वो फटेगा, जब वो फटेगा उसमें से पॉलन निकलेंगे, तो ये आके स्टिग्मा पे तब तभी जाके ये स्टिग्मा पे ऐड होगा, बाहर से तो कहीं आ ही नहीं सकता, ठीक है ना। अच्छा, cleistogamous flowers produce assured seed set even in the absence of pollinators. Pollinators क्या मतलब? कुछ कुछ चीजें हैं बाहर से, जैसे एयर है, ठीक है, आप देखेंगे बीज हो गई, चिड़िया हो गई, ये सब भी पॉलिनेशन में हेल्प करती हैं। तो वो ना हो अगर तो क्या होगा, उनके बिना भी तो पॉल-, अ, पॉलिनेशन हो ही रहा है, क्योंकि सब फ्लावर के अंदर ही हो रहा है, हमको कोई पॉलिनेटर नहीं चाहिए यहाँ पे, ठीक है ना। तो आई होप कि बेसिक आइडिया आपको लग गया हो पॉलिनेशन या autogamy क्या होती है। अ, वीडियो पसंद आया तो लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो। LUV10 जो मेरा रेफरल कोड है, इसको यूज करके आप Unacademy से जुड़िए, आपको मिलेगा एक्स्ट्रा 10% का ऑफ जो भी हमारा प्लस Subscription है। Thank you.